हेलो फ्रेंड, आज की वीडियो में हम सीखेंगे tally prime के नए वर्जन में आप जीएसटी sales ledger किस तरह से तैयार कर सकते हैं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको डियर फ्रेंड क्या करना है, tally prime का सॉफ्टवेयर आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आप जिस कंपनी के अंदर भी लेजर को तैयार करना चाहते हैं उस कंपनी को आप पहले सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद गेटवे ऑफ टैली की स्क्रीन में रहते हुए आपको सबसे टॉप पर मास्टर सेक्शन दिखाई देता है, उसमें सबसे फर्स्ट ऑप्शन ही आपको क्रिएट दिखाई देता है। तो आपको क्या करना है डियर फ्रेंड, क्रिएट पर इंटर प्रेस करना है। उसके बाद आपको अकाउंटिंग मास्टर सेक्शन में लेजर को सिलेक्ट करते हुए फिर से इंटर प्रेस करना है। उसके बाद नेम जहां पर आपको दिखाई दे रहा है उसके आगे आपको जो है लेजर का नेम आपको टाइप करना होता है। तो यहाँ पर हम sales ledger तैयार कर रहे हैं, इसलिए हम यहाँ पर सेल्स ही टाइप करेंगे। तो यहाँ पर हमने सेल्स टाइप कर दिया है। उसके बाद एलाइस का मतलब होता है अगर किसी और नाम से भी जाना जाता है तो हम यहाँ पर वो नाम टाइप कर देंगे, ठीक है। उसके बाद अंडर में हमें जो है लेज़र का ग्रुप सिलेक्ट करना होता है, इसलिए हम यहाँ पर सेल्स टाइप करेंगे तो ऑटोमेटिक आपका जो लिस्ट ऑफ ग्रुप में सेल्स दिखाई देगा, उसको आप सिलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद टाइप ऑफ लेजर में आपको नॉट एप्लीकेबल करना है, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है डियर फ्रेंड, यहाँ पर जो इंक्लूड असेबल वैल्यू कैलकुलेशन आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पर आपको जीएसटी भी दिखाई दे रहा है और नॉट एप्लीकेबल भी दिखाई दे रहा है। तो डियर फ्रेंड हमें यहाँ पर नॉट एप्लीकेबल ही सिलेक्ट करना है, ठीक है। आप ये मत सोचिए कि जीएसटी सेलेक्ट करेंगे तो ही जीएसटी कैलकुलेट होकर आएगा। डियर फ्रेंड नए वर्जन में क्या हो रहा है कि अगर हम जीएसटी सेलेक्ट कर रहे हैं तो क्या होता है, टैक्स और उल्टा कैलकुलेट होकर नहीं आ रहा है। जबकि आप नॉट एप्लीकेबल सेलेक्ट करेंगे और जब आप वाउचर एंट्री पास करेंगे तो आपका प्रॉपर जीएसटी कैलकुलेट होकर आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको नॉट एप्लीकेबल ही सिलेक्ट करना है, ठीक है। जीएसटी कैपेबिलिटी में आप यहाँ पर एप्लीकेबल ही रखेंगे, ठीक है। उसके बाद H S N S S C detail आपको एज पर कंपनी और ग्रुप सेलेक्ट ही करना है, ठीक है। उसके बाद GST rate and related detail में भी आपको एज पर कंपनी ग्रुप ही सिलेक्ट करना है, ठीक है। इस चीज़ का आपको स्पेशली ध्यान रखना है। उसके बाद टाइप ऑफ सप्लाई में अगर आप गुड्स खरीदते बेचते हैं तो आपको गुड्स सिलेक्ट करना है, और अगर आप सर्विस प्रोवाइड करते हैं तो आपको सर्विस सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पर हम गुड्स सिलेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो ये आपके ऊपर है क्या सिलेक्ट करना है, ठीक है। उसके बाद प्रोवाइड बैंक डिटेल में आपको यहाँ पर कुछ भी फिल नहीं करना है, तो हम यहाँ पर नो ही रखेंगे। उसके बाद यहाँ पर ओपनिंग बैलेंस आपसे पूछ रहा है, तो यहाँ पर भी हम कुछ भी इनपुट नहीं कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद इंटर देते हुए आपको क्या करना है, इस लेज़र को एक्सेप्ट कर लेना है। तो इस तरह से क्या होगा डियर फ्रेंड, आपका जो लेज़र है वो तैयार हो जाएगा, ठीक है। आप स्केप का यूज़ करके बाहर भी आ सकते हैं, ठीक है। और अगर डियर फ्रेंड अगर आपके लेज़र में कुछ भी मिस्टेक हो जाती है और आप चाहते हैं कि इसको मॉडिफाई करना है, तो आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपको आना होगा गेटवे ऑफ टैली की स्क्रीन पे। उसके बाद आपको एल्टर पे इंटर प्रेस करना होगा, ठीक है। उसके बाद आपको लेज़र सेलेक्ट करते हुए इंटर प्रेस करना होगा। उसके बाद जिस लेज़र में भी आप मॉडिफिकेशन करना चाहते हैं उस लेज़र को आपको सिलेक्ट कर कर इंटर प्रेस करना होगा, ठीक है। उसके बाद अगर आपसे कोई मिस्टेक हो गई है तो आप यहाँ से उसको सही कर सकते हैं, ठीक है। और अगर किसी लेज़र को आप चाहते हैं डिलीट करना, ठीक है, तो आपको एल्टर की स्क्रीन में आकर ही, ठीक है, मॉडिफिकेशन की स्क्रीन में आने के बाद यहाँ पर आप जब एल्टर डी प्रेस करते हैं, ठीक है, तो आपके सामने डिलीट का ऑप्शन आ जाता है, जिसमें आप येस कर देते हैं तो लेज़र आपका डिलीट हो जाता है, और आप नो करेंगे तो ये रिजेक्ट हो जाएगा, ठीक है।
तो इस तरह से डियर फ्रेंड हम tally prime के नए वर्जन में लेज़र को तैयार भी कर सकते हैं, मॉडिफाई भी कर सकते हैं और डिलीट भी कर सकते हैं, ठीक है। तो डियर फ्रेंड आज की बनाई हुई वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और वीडियो को अपने फ्रेंड सर्कल में ज़रूर शेयर करें ताकि आपके थ्रू वो भी इस फीचर्स को अच्छी तरह से सीख सकें और लेज़र बनाना सीख सकें। Thank you for watching Computer Learning channel on YouTube.